इन दिनों किसान महँगाई की मार से बेहद परेशान हैं। मध्य प्रदेश की मंडियों में नए सोयाबीन की आवक दस्तक दे चुकी है। उत्पादन में गिरावट के बाद भी सोयाबीन किसानों को दोहरा झटका लग रहा है। दरअसल मालवा का पीला सोना कहे जाने वाले सोयाबीन के दाम जमीन पर आ गए हैं। मुनाफा तो दूर, किसान लागत मूल्य निकालने की जद्दोजहद कर रहे हैं। साथ ही किसानों की आय डबल करने की मुहिम के बीच पिछले तीन महीने से महाराष्ट्र के किसान सिर्फ 50 पैसे से लेकर 10 रुपए किलो तक प्याज बेचने के लिए मजबूर हैं। यानी किसानों के एक किलो प्याज के दाम की वैल्यू बस एक टॉफी के बराबर रह गई है। जब वो प्याज बिचौलियों और व्यापारियों के हाथों से होता हुआ आप तक पहुँचता है, तब उसकी कीमत 35 से 40 रुपए तक हो जाती है। यही हाल लहसुन का भी है और अब सोयाबीन की कीमतें नीचे गिर रही हैं। ऐसे में किसान करे तो क्या करे? गुस्साए किसानों का कहना है कि सरकार को पाम oil आयात कर लेना चाहिए, जिससे किसानों की लागत डबल हो जाएगी। जो कि चुनाव में सरकार ने कहा था कि 2022 तक किसानों की आय डबल होगी। अब आय तो डबल नहीं हो रही, लेकिन लागत डबल हो चुकी है। किसान सरकार से सवाल कर रहे हैं कि घाटे में फसल बेचकर आय कैसे करें डबल, ये बात उन्हें सरकार ही समझा दे। वहीं किसान नेता इरफान जाफरी का कहना है कि किसानों के लिए सरकार इतनी योजनाएँ चला रही है, लेकिन दाम अच्छा मिले उसके लिए उसके पास कोई प्लान नहीं। सरकार व्यापारियों को किसानों से लूट करने का पूरा मौका दे रही है। इस समय वो सस्ते में खरीद कर स्टॉक कर रहे हैं, बाद में महँगे दाम पर इसे बाजारों में बेच देंगे, जिससे न तो किसानों को फायदा मिलेगा और न ही उपभोक्ताओं को। किसान इतनी मेहनत से फसल पैदा करता है और जब उसे बेचने की बात आती है तो दाम नहीं मिलता। दाम नहीं मिलेगा तो किसानों की आय कैसे डबल होगी? वहीं महाराष्ट्र प्याज उत्पादक संगठन के अध्यापक अध्यक्ष भारत दिगोले का कहना है कि सरकार का ध्यान सिर्फ प्याज सस्ता करने पर रहता है। सरकार को अगर सस्ता प्याज चाहिए तो वो खाद, पानी, बिजली, डीजल, पेस्टिसाइड और माल भाड़ा सब सस्ता करे। किसानों को जब प्याज का दाम 20 से 25 रुपए किलो मिलने लगता है, तब उपभोक्ताओं तक पहुंचते पहुंचते उसका दाम 60 से 70 रुपए हो जाता है। ऐसा होते ही सरकार दूसरे देशों से प्याज मांगना शुरू कर देती है। किसानों से सस्ता लेकर उपभोक्ताओं को महँगा बेचने वाले व्यापारियों पर कार्रवाई करने की बजाय सरकार किसानों को तबाह कर देती है। अब सरकार कह रही है कि 2021-22 के दौरान तीन करोड़ सत्रह लाख तीन हजार मीट्रिक टन प्याज पैदा होने का अनुमान है, जो पिछले साल से पचास लाख बासठ हजार मीट्रिक टन अधिक है।
इससे दाम और कम हो सकते हैं। ये आंकड़ा पता नहीं कैसे तैयार किया गया। वहीं महाराष्ट्र देश का सबसे बड़ा प्याज उत्पादक देश है। यहाँ देश के कुल उत्पादन का करीब 40 फीसदी प्याज पैदा होता है। करीब 15 लाख किसान इसकी खेती से जुड़े हुए हैं, इसलिए यहाँ प्याज का इतना कम दाम होना चिंता का विषय है। वहीं किसानों का सीधा सरकार से ये सवाल है कि इन बिचौलियों पर सख्त एक्शन लेने की बजाय उन पर क्यों वज्रपात किया जा रहा है, इसे MSP के दायरे में क्यों नहीं लाया जाता। महाराष्ट्र कांदा उत्पादक संगठन के संस्थापक अध्यक्ष भारत दिघोले का कहना है कि ये सत्ता में बैठे किसको नहीं पता कि प्याज किस किसान किस संकट के दौर से गुजर रहे हैं। उधर कृषि विशेषज्ञ केदार सिरोही ने सोयाबीन उत्पादक किसानों की दुर्दशा के लिए भी सरकार को जिम्मेदार बताया है। उनके मुताबिक मौसम की मार अपनी जगह, किसानों को सबसे ज्यादा कॉरपोरेट और सरकार के गठजोड़ की मार पड़ी है। उनका कहना है कि प्रदेश में बड़े स्तर पर सोयाबीन के बीज की क्वालिटी के साथ समझौता हुआ है। कीटनाशक दवाओं के नाम पर किसानों को लूटा गया। कॉरपोरेट लॉबी ने अपने फायदे के लिए सोयाबीन की उपज कम कराई। एक तो प्रोडक्शन कम, ऊपर से मंडियों में व्यापारी रेट नहीं देने दे रहे। किसानों की मजबूरी का हर जगह गलत फायदा उठाया जा रहा है। ऐसे में सरकार से सवाल कि किसानों की आय कैसे होगी double. Bureau report, market times TV.